गुद इवनिंग सेशिकल स्टुडेंट्स बहुत बहुत स्वागत है सारे ही स्टुडेंट्स था एर्युडेशन स्टाड़ी दे ओफीशिल चानल ते जित्य सी मास्टर केडर पंजाबी आंड यूजी सी दे पेपर दी त्यारी कर रहे हैं आज 10 अड़ जो सेशन या ए रहेगा अमरिता प्रितम जी दे बारे वीच चेड़े स्टुडेंट्स पहली वरी सेशन देख रहे हैं ओना नू दस दिया कि साड़ी डेली ही लाइव क्लास हुन दिया शाम नू आठ वजे मंडे तो लेके सैटरेडे तक ठीक है संडे नू तो अड़ा ओफ्रेंड है और जदो असी कोई भी साहितकार कर देया ता डेली असी 15 तो वीक वेशन्स होना देनाल डिसकस करी देया सिरफ MCQ ही डिसकस नहीं कर दे बलकि ओदे नाल नाल जिनने वी एक्स्टा फैक्ट्स होन देया है कुछ बहुती थेयरी वगेरा वी असी कर लई दिया ओके अगर कोई पर्सन पेड बैच लेना चाहिनदा है ता स्क्रीन दे लेफ्ट साइड तो नो एक नंबर दिता होया है ओदे ते तुसी कॉल करके और सारी डिटेल ले सकते हो शुरू कर देया फिर आज दे सेशन नू जिस दे विच असी पढ़न वाले है अमरिता प्रितम जी अमरिता जी दे बारे विच दिन पहला रहेगा ओके अमरिता ची नू करते होयाई यसानननं दो या तिन लग झान विकज बिकज अम्रिता प्रितम सड़े जीवनी कारदे तोर दे उपरवी हैगे ने, नावल कारदे तोर दे उपरवी, तर सारे असी एनना दे विच्छी कवर कर लाने हां. शुरू कर दियां फिर पहला question देखो, अम्रिता प्रितम जे पिता जी किस उप नाम हे ठिंदी कविता लिख देशन, अम्रित, बिक, पियूक, पियुश, आंसर करने प्रशन नंबर एक दे लई, हाँ जी, सार्यानू बहती प्यार परिशा शिकाल जी, हाँ जी, पहले प्रश केड़ा वर्त दे सीगे? पहले दा बेंद जीदा अंसर आ रहावाया, C, यानि की पियूक, ओके, बिल्कुल ठीक उत्तेर है, पियूक, तो नू पता हिया, अना दे पेता जीदा नाम, ज्यानी, करतार, सिंग, हितकारी, माता जीदा नाम, राजकौर, जीडे हितकारी सी, ब अपनिया हिंदी दिया कवितामा लिख्या कर दे सी, ते फिर जदो उनना दे कार अमरिता प्रीतम ने जनम लेया, उस्तो बाद फिर अमरिता प्रीतम दा नाम जदो उनना ने अमरित कौर रख्या, ता फिर उस्तो बाद उनना ने पियूक नाम वर्तना बंद कर दिता, ते ह हितकारी उपनामदी वर्तों स्टार्ट कर देती ओके कीप इंड माइड आगे देखने हां क्वेशन नमबर टू करतार सिंह हितकारी किस लिट्रेरी जानरल दे आडिटर सन पांजदर्या नागमनी रणजीत नगारा दलीप नजारा प्रशन नमबर दो उत्तरकरो जी करतार सि हितकारी किस लिट्रेरी जानरल दे आडिटर सन हां जी जी अम्रिता प्रितम दे पिता जी दे बारे दे बिच्छी पुछा जा रहा और क्वेश्चन पढ़ दिया ही फटाफट आंसर करना ओके और अगे वदन तो पहला लाइक दा बटन दबा दियो ओके बिलकुल दूसरे दांसर जेडे वी कर दे पाया रंजीत नगारा उनना दांसर बिलकुल ठीक है सानु पता हिया कि चांद शास्त्री ता है गी यह उस दे नाल-नाल करतार सिंग ब्रिज पाशा देवी बहुत जादा चंगे वी घ्यानी सी गे घ्यानी सी सौरी ओके ते ओना ने रंजीत नगा अगे अमरिता प्रितम ने अपने नाम नाल प्रितम किस दे नाम करके जोड़िया आई डोंट थिंग की एवाला क्वेस्चन किसे दावी घलत होन वाल है दादा जी पिता जी पती या फिर बेटा प्रेशन नंबर तीन दे लई उत्तर करू जी तीसरे प्रशन दा उत्तर की होएगा गुडवण गुडवण एवरिबड़ी जुइंग सो वेरी गुड़ जॉब शाबाश तीसरे दा अंसर सी आ रहा होना दे पती बिलकुल ठीक उत्तर है तो नूँ पताया कि 1907 दे विच जड़े अमरिता सी एहे इंडिया आगे सी है ना फिच अलाई लाहोर दे विच सी घए ओधे दे रेडियो स्टेशन दे विच जड़े है ना बात दे विच जड़े डेली आए ता ओल इंडिया रेडियो दे विच आनल ने काम करना स्टार्ट करता 16 साल दी उमर दी विचानना दी मारिज होई सी प्रीतम सींग कवात्रड़ा दिनाल जड़े गयाना दी काजन नी सिगे और ओधो फिरना ने आपड़े नाम दिनाल प्रीतम जोड़ लिया पर ओना दिनाल बहुत जादा दे रहना दी बड़ी नहीं और 1960 दे विचे है एक दूसरे तो अलग होगे सी अगे चोथा प्रशन है प्रिंसिपल तेजा सिंग ने केड़ी रचना पढ़के अमरिता प्रीतम नूँ पंजाब दी आवाज आख्या आज आखा वारस शानू अमरित लहरा थंडियां करना पिंजर प्रशन नंबर चोथे दिलेई आंसर करो जी की होगा हाँ जी पंजाब दी आवाज किस ने बोलया तो अनुए याद रहना चाहिए प्रिंसिपल तेजा सिंग या फिर जो प्रशन तो अड़े सामने स्क्रीन ते ए वी पुछा जा सकते है राइट बिल्कुल चोथे दा अंसर होगा आज आखा वारस शानू सानू पता है एदे विच उनना ने वारस शानू दुहाई दित्ती है है ना कि ओ आज वी आले द्वाले एनिया तिया रूंदियां पहिए उनना बारे लिखे जिमें कि उनने कदी हीर बारे लिख्या सी ओके ता ऐसी रचनानू जदो तेजा सिंग जी ने पड़ेया उनना इननी जादा पसांद आई कि उननना ने अमरितानू की बोल दिता वीच छपियां ठंडियां किरना अमरित लहरा रणजीत नगारा पिंजर आंसर करने प्रेशन नंबर पंच दिले येस प्लीज तार्मीक रचनावा ट्रैक्ट दे अंडर जदो छपियां ता ओधा दसनाया सिरलेख ओके जी पंचवे दिले ही सी आंसर आ रहे हैं ओके सारे ही सी आंसर कर रहे हैं ओके बेंत जीदा ए आंसर आ गया है बिलकुल ठीक है ठंडियां किरना बहुत इंपोर्टेंट प्रशन रहेगा एन्नों यादरा खलाना ठीक है देखो अगर ता तो आडिकुल पुच्छा जाए कि अमरिता प्रीतम दा पहला प्रकाशित कावसंग्रा केड़ा है फेर ता तुसी डिरेक्ट आंसर लगाओगे अमरित लहना ठंडियां किरना नहीं लगाओगे ओके बट अगर आजांद है जेडियां एना दियां तार्मि रचनामा सी जदो ओहो ट्रैक्ट दे हेट चपियां ओदो उन्दा सरलेक केडा सीगा ता फेर तुसी याद रखना या ठंडियां करना ठीके जी याद रखोगे ओके अगे है छेमा प्रशन अमरिता प्रीतम ने लोग पीड रचनावेज किस दा जिक्र किता 1984 दे दंग्यां दा देश दी वंड दे समय दे दंग्य बंगाल दा काल एनाड विचों कोई वी नहीं उत्तर करो प्रशन नंबर 6 रचना याद रखनी है लोग पीड जी छेमेज दे लेई आंसर करो जी छेमेज दा आंसर B वी आ रहे है और C वी आ रहे है जिन्ना ने आंसर किता C बंगाल दा काल बिल्कुल ठीक आंसर है तो उन्हों पते स्टार्टिंग दे विच्च क्योंकि अमरिता प्रितम दे उपर अपने पिता जीदा बोध पर बाव सी है ना इस करके उन्हान ने तार्मीक रचनामा लिख्याया बाद दे विच्च फिर की हुंदाया धीरे धीरे करके ए चंदबंद रचनामा तो बार निकल देया ते ए लिखना स्टार्ट कर दें देया रुमांटिक रचनामा फिर होली होली ये है प्रगतिवादी लेखकान दी सूची दे विच्च भी शामिल हो जान देने ते एथे ही एना दी लोगपीड नाम दी रचना याद रखनी है बंगाल दे विच्च काल प्याहा सीगा उन्नी सो तरताली दे विच्च इस तो बाद उत्थे दी जड़ी एकॉनमी है यानि जड़ी आर्थिक हालत है वो बिलकुल लगाता डिगदी ही जारी सी ते उस हेठां विच्चों केडी रचना अमरिता प्रितम ने सदाचारक अते तार्मिक दाइरे विच रहके लिखी ठंडिया किरना अमरित लहरा दोन्नों कोई नहीं प्रशन नमबर 7 उन ऐस प्रशन नूँ प्लीज त्याननाल पढ़ना विखज तो अन्ने विच्च काफियां दा एक वेस्चन गलत होन बाल है बिल्कुल तर्ताली देविच अकाल प्यासी ते चुताली देविच अना ने रचना किती सी लोग पीड़ दी वेरी गुड बिल्कुल ठीक है जी सत्में देले की आंसर होएगा सत्में दांसर आ रहा है सी बिल्कुल ठीक उतर है जी सी मतलब दोनो असी देख्या प्राक दे रूप देविच छंडिया किना चपया कोई दो रहा है नहीं बट असी हुने एक गल होर वी तक किती है कि एना ने स्टार्टिंग स्टार्टिंग देविच तार्मिक रचनावा अध्यात्मिक रचनावा ज्यादा लिखी है है ना ते उस टाइम देविच ए टाइम होएगा 1905 तो लेके और 1909 तक दा समा ओके और एदे विचाना दिया प्रकाशित दो रचनावा ठंडिया किरना और अम्रित लहना ए दो काव संग रहा है केड़े दायरे देविच लिख देन संज दी लाली पथर गीटे एदानिया रचनावा नू पेश का दिया अठ्मा प्रशन किसने अमरिता प्रीतम दी रचना नाग मनी नू अशलील दस्या खुश्वन्त सिंग गुर्बक सिंग प्रीत लड़ी इम्रोज सारे प्रशन नंबर अठ उत्तर करो जी नाग मनी अशलील किसने बोलिया थैंक यू सो मच बिनी जी अगर सारे लाइक कर देया ओराइट अठमीन आंसर बी बोर्डरों तुसी गुर्बक सिंग प्रीत लड़ी जो के बिल्कुल सही उत्तर है हुन एदे विच असी की की याद रखने एक ता तुसी याद रखने ना सिंग ने एणा नु बोलिया सी की जगवाणा ने क्याना कि मैं अपनी स्वेजीवनी लिखनी याँ ता कुश्वान सिंग ने क्या कि देवेच है की एक रसीधी टिकट ते पिछे तेरी सारे जंदगी बारे दस्या जा सकता है ओके ता फेर एणा ने आपनी स्वेजीवनी दूसरा नागमनी नू अश्लील रचना किसने बोल्या गुर्भक सिंग प्रीत लड़ी ने ठीक है और तीसरा प्रिंसिपल तेज्जा सिंग ने एना नू की बोल्या सी ओना ने बोल्या सी पंजाब दी आवाज आगे चल देया प्रशन नंबर नोमा अमरिता प्रीतम ने शाम का फूल नाम दी रचना किसनू पहली वार मिलन ते लिखी साहिर लुध्यानमी इम्रोज सज्जाद जहीर शिवकुमार बटालवी काम दी कीडी बिलकुल बिलकुल नोमे देली के आंसर होएगा शबाश नोमे देली आंसर ए और ऐ रहा है बाट ए हुए गां इम्रोज यानि की बियूतर ओके साहनु सारह नूभी पताया एन्नादे लव ट्रायांगल दे बारे वीच राइट अम्रिता प्रितम साहिर और इम्रोज ओके ओदे वीच एहें इ जिना दिनाद एना ने आपनी जंदगी दे आकरी वाले साल में कालेने। ते जदो अमरिता प्रीतम पहली बार इम्रोज नो मिले सी। उस्तो बाद उनना ने कविता लिखी जिस्ता से लेक सीगा शाम का फूल। ठीक है। इंपोर्टेंट रहेगा याद रखना। अगे हैं एक थी अमरिता इस नाम दे उपर एनना नो एक थियेट्रिकल शर्दांजली दित्ती गई। ठीक है। किना ने दित्ती। MS सत्यू, गुलजार, पंजाबी साहित अकादमी, दिल्ली यूनिवासिटी। येस, प्रशन नमबर 10 दिली, आंसर करू प्लीज। एक थी अमरिता, ठीकल शर्दांजली, अमरिता प्रितम नो किना ने दित्ती। बिल्कुल आजार जी, absolutely right, 40 साल तक होना देना आल रहे सी। 10 में ली ए अंसर आ रहे हैं, जो के बिल्कुल ठीक है, MS सत्यू, ए प्रशन काफी वार पुछया जा चुक्या, ठीके जी, ता ए तुसी याद राख लेना, ए सिरफ वन वर्ड दा ही अंसर है गया, ए दे बारे कुछ जाधा डिटेल नहीं है, ता ए एन दे सनमाना दी कैटे पहली दा सनमान या फिर पंजाब रतन सनमान, प्रशन नमबर 11, उत्तर करो, पहली वार केडा अवोर्ड किसे कवित्री रू मिलिया और ओसी अमरिता प्रितम, अवोर्ड दा आंसर, 11, थांक यू सो मच बिश्नोई जी, पिलकुल ठीक है, ए रहन गे पंजाब रतन अवोर्ड, ठीक है, जदु इन नहीं पंजाब रतन अवोर्ड दिता गया सी, at that time, सड़े सीम कौन सी गे, एसी काप्टन अमरिंदर सिंग, ता याद रखना, अमरिता प्रितम फेरो दो, पंजाब रतन अवोर्ड हासल करन वाले पहले कवित्री बने, बार्मा प्रशन, जिस देश दी अकादमी वनों सनमानित किते जानते, किस आए गाते, ठीक है, अमर तुसी एक क्वेस्चन त्यानाल पढ़ लिया, ता तो अड़ा आंसर किसे भी हालत विच गलत नहीं हो सकदा, ठीक है, तब प्लीज, मैं हर वार कहने याँ क्वेस्चन त्यानाल पढ़ोगे, तब चत्तर परसेंट तो अड़ा आंसर ठीक होएगा ही होएगा, ठीक होएगा, ठीक होएगा, ठीक होएगा, पाकिस्तान, आसे कि देख्या सी, अमरिता प्रीतम दा, जो जनम है, ओ किते होंदा है, ओविसली पाकिस्तान मेंच, राइट, ता फिर, ओना दा माइका होगया, इनानी सारे जन्दगी, जदो इंडिया देवेगा, इनानी लाइफ दे, लास्ट वाले टाइम सी, जदो पाकिस्तान दी पंजाबी अकैडमी ने, इनानी सन्मानित किता, ते ओदो फिर, एनानी जदो इनानी सन्मान लिया, ता स्टेज दे उपड, बड़े जादा इपावुख होगे सी, और ना मक्खा देनाल, एनानी ओदो लाइन बोली सी, दाट, पंद्रा क्वेस्चन है गिने आशा जी, एनानी बोलया सी गा, कि बड़े दिनों बाद, मेरे माइके को मेरी याद आई, ते ओदो ही उथे पाकिस्तान दे कविया ने, उननानू वारत शादी मजारतों, बुले शादी मजारतों, और सुल्तान बाह अमरिता दी याद विच्च, ओडियो आल्बम कड़ी, गुलजार, सोनु निगम, अजीम जी प्रेम जी, कोई नहीं, प्रशन नंबर, तेरा दिली उत्तर करो, जी, हाँ जी, तेरा दिली आंसर आ रहा है, ए, परमिंदर जी बलनू आया, बिल्कुल ठीक है, ए हगेने, गु गुलजार, गुलजार जी दा नाम सारा ने सुनया हुया, उन एनना दे बारे देविच, 2007 देविच अनने audio album निकाली सी, जडी उनना ने अमरिता दी याद देविच, अननों कमेमरेट करन दे ली निकाली, ओके, एड उस अल्बम दा, तो नुस सरलेक भी याद रहाना चाह देविच, अमरिता प्रीतम दियां सारियां कवितावा गुलजार ने गया, उके, चोद्वा प्रशन है, अमरिता प्रीतम दियां चोडवियां कहाणियां दा संपादन किसने किता, किरपाल सिंग कसेल, बलदेव सिंग बदन, गुर्मुक सिंग मुसाफिर, प्रिंसिपल त जासेंग थांक यू मनी जी थांक यू मनी जी थांक यू यू जी थांस हां जी आंसर करो अउके बी आंसर आ रहा है बलदेव सिंग बद्दन बिलकुल सही उतर है एना दिया चोनमिया कहाणिया दा संपादन है कुछ एक चीजा हुँदिया जडिया से याद रखनिया हुदिया जिस तरह की गूगल ने एना नू डूडल देना सनमानित किता कदो 2019 देविच ए याद रख सक दिया जेडी डॉक्टर बलदेव सिंग बद्दन ने एना दिया चोनमिया कहाणिया नू संपादित किता उस दा परकाशन किस वनो किता गया नाशनल बुक ट्रस्ट ओफ एंडिया वनो ठीक है अगे चल दिया नेक्स देख दिया जी थांक्स पंदरवा और अजदा लास्ट प्रशन है अमरिता प्रीतम किस सदन दे मेंबर रहे पंजाब विधान परिशत पंजाब विधान सभा लोग सभा राज सभा की आंसर होएगा जी पंदरवे प्रशन देली अंसर करो केड़े सदन दे मेंबर रहे है गया अमरिता प्रीतम येस तो अड़ा अंसर आ रहे है राज सभा बिल्कुल ठीक है 1986 तो लेके 1992 तक दे टाइम दे विच एनननू राज सभा दा मेंबर नामजद किता गया सी और ये तो अनू सारा नहीं पता होएगा कि राज सभा दे मेंबर कोई क्यों बन दे राइट जिवे लोग सभा दे विच चोन लणनी पन दी है राज सभा विच एदा नहीं होदा है अगर तुसी आर्ट दे विच साइंस दे फील्ड दे विच कोई अच्छा कम किता है इवन पॉलिटेक्स दे फील्ड दे विच चुडिशरी दे फील्ड दे विच ता तो अनू फेर हो दे विच राज सभा दा मेंबर बनाया जान दे राइट ता एनना दे साहित नू जड़ी अना दे देन सी ओदे बेस दे उपर ही अमरिता प्रितम नू राज सभा दा मेंबर बनाया गया ओके जी याद रखना एक चीज हो रहत थे बहुत इंपोर्टेंट क्वेशन मेरे माइड वे चारया ओवी याद रख लेना जेड़ा पाशा भी बाग है पंजाब अना ने आपने रसाली पंजाबी दुनिया देविच अमरिता प्रितम दा विशेश अंक भी निकाल लाज सी ता ए सारे दे सारे फेक्ट्स आर वेरी मच इंपोर्टेंट ते एथे आइधे आज दे जड़े 15 क्वेशन हैगे ने खतम हो गया होनसी कल मिलांगे अगले सेशन दे विच अगले एक होल्ड एक्चर दे नाल विद इस वर्ड थैंक यू सो मच 42 परसंट लाइव हैगे ने और 21 लाइक साह मीन 50 परसंट जड़े हैगे या ओड़ा नू चंगा लग रहे या और 50 परसंट लाग रहे है कि कोई ना अच्छा दो परे राइट ओके नौ प्रॉब्लम नौ अड़ अड़ आड़ अन कल मिलांगे होनसी पूरे अठ वजे और एदे विच असी अमरिता प्रीतम दे बारे दे विच दे टू डिसकस करांगे और हो सक दे है कि इस वारी संडे तो पहला पहला आसे सिरफ अमरिता प्रीतम नौ ही डेटेल दे विच डिसकस करिये बिकाज आज थर्सडे है फ्राइडे अड साटरडे टू देज हले पाएने अस वीक दे विच ता फिर आपा ओहो दो दिन अमरिता प्रीतम नौ ही करांगे ओके ओर राइट थांक्यो सो मा have a good day bye bye take care